नमिश्कार मेरचा सिंग स्वागित करती हूँ आपका हमारे खासकारिक्रम आज के राशिफल में साल दोहजार चौविस का जून का महिना शुरू हो चुका है जून के इस महिने की शुरूआत अपरा एकादशी वर्ट सावित्रे व्रत शनी जैनती नरजला एकादशी और जेस्ट पूर्णिबा से होने वाली है जिसके कारण ये महिना बेहल शुरू रहेगा साथी इस मा में कई बड़े ग्रह भी राशी परिवर्टन करने वाले हैं तो आईए जानते हैं कि आज किन राशीयों को लाब होगा और किन राशीयों को सावधानी रखनी की ज़रूरत है मेश राशी आज अपनी स्वभाव को सहज और सरल रखने की कोशिश करनी होगी अपने रूठे परिजनु को मनाने में अधिक धन खर्च करना पड़ेगा संध्या के बाद सभी प्रकार के सुखु की प्राप्ती से मन आनंद से भरपूर रहेगा स्वास्त में अचानक गिरावट आने से मन मुटाव की स्थिती बनेगी उपाय भूके लोगों को खाना खिलाए व्रिशब राशी आज बैठे बैठे ही किसी भी रूप में अचानक लाब प्राप्त होगा दिन का पहला भाग थोड़ा कम लाब देने वाला रहेगा भूमी भवन याचल संपत्ती के रखरखाव पर खर्च करना पड़ेगा घर का वातावरण धार्मिक रहेगा उपाय माता पार्वती या उमा की पूजा करें मिथुन राशी आज काफी संतुष्ट रहेंगे महलाईं थोड़ा दुखी हो सकती है कारशेत्र में आज विलंब होगा देनिक खर्चों की अधिक्ता के कारण बचत नहीं हो पाएगी उपाय शनी देव के दर्शन करें और तेल चढ़ाएं करक राशी आज का दिन आपके विक्तित्व में निखार लेकर आएगा घर का शांती पूण माहौल भी खराब होगा कारे विवसाय से लापकी संभाबना कम है व्यापार में आज भूल कर भी निवेश ना करें उपाय प्राताहकाल भगवान सूरी को तामबे के लोटे से जल अर्पित करें सिंग राशी आज का दिन स्थिती में थोड़ा सुधार लाने वाला है मनुकामना पूर्ती में अभी भी कुछ रुखावटे आएंगी मध्यान से पहली कोई भी महत्पूर्ण निर्णे ना लें लोग आपको नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे उपाय सफेज चंदन का तिलक लगाएं एवं भगवान शिप को तामबे के लोटे से जल दें कन्या राशी आज का दिन आरायम दायक तरीके से बीतेगा उपाय भगवान विश्णू को बेसन के लड्डू का प्रसाथ चढ़ाएं तुला राशी दिन थोड़ा परिशानी देने वाला है कारिशेत्र में आपको अनुकूल वातावरण मिलेगा घरेलू खर्च में आज बढ़ोत्री होने से बजट प्रभावित रहेगा मित्रों और परिचितों से उपहार और सने का आदान प्रदान होगा उपाय प्रत्यक्ष देवता भगवान सूरे नारायन को अर्ग दे विश्यक राशी काम काज करने में काफी आलस आता रहेगा अधिक मेहनत वाले काम से बचने का प्रयास करेंगे दोपहर बाद आपकी सेहत बिगड़ने लगेगी कारे विविसाई से मेहनत के बाद ही लाब प्राप्त होगा उपाय गरीबों को वस्तर एवं भोजन दान करें धनू राशी आज का दिन काम को छोड़ कर विर्थ की भागदोर में बीतने वाला है आपका सामाजिक दाइरा बढ़ेगा दुष्ट स्वभाव के लोगों की संगती से बचें महलाओं को अन्य दिनों की अपेक्षा अधिक काम करना पड़ेगा उपाय कृष्ण भगवान को माखन मिश्री का भोग लगाएं मकर राशी अपने काम काच को लेकर कम ही गंभीर रहने वाले हैं दिन की शुरबाद से ही आलस स्याप पर हावी रहने वाला है कारे व्यविसाय से आज़दे का पेक्षा ना करें धार मिक्षेत्र की यात्रा करेंगे उपाय योग प्राणायाम का अभ्यास करें कुम्ब राशी आज काम काच को लेकर काफी दोविधा में रहने वाले हैं कारे शेत्र में काम काच की गती धीमी रहने वाली है खर्चे काफी जादा रहने वाले हैं पारिवारिक जीवन काफी जादा प्रभावित रहने वाला होगा उपाई शिव जाप माला का पाठ करें मेन राशी आज परिजनों का व्यावार आपके स्वभाव पर निर्भर करेगा कारिशेत्र से काफी उम्मीद रहेगी आय कम होने के कारण खर्चे पूरे नहीं हो पाएंगे घरीलू जरूरतों को पूरा करने में जल्दबाजी ना करें उपाई गनेश जी को लड़ू का भोग लगाएं गौर तलब है कि राशी फल हमारी पूरे दिन के कारेकाल को बताता है जिसे लोगों के मन से ये शनका दूर हो जाती है कि उनका आज का दिन कैसा जाएगा खेर आज के राशी फल में बस इतना ही देश दुनिया की तबाम खबरों की जानकारी के लिए बने रहे है सीनियोज भारत के साथ हर खबर आपके साथ आपके हाथ